Microsoft Excel में serial number को ऑटोमेटिक कैसे अपडेट करते हैं उसके लिए सबसे पहले आपको यह लिखना है इक्वल, इक्वल के बाद में आर ओ डब्ल्यू रो लिखना है। रो लिखने के बाद में यहाँ पर ब्रैकेट लगाना है, फिर ब्रैकेट क्लोज कर देना है। क्लोज करने के बाद में माइनस लिखना है। माइनस लिखने के बाद में आप देख सकते हैं हमारा जो रो का करंट नंबर है वो है दो और इसके जस्ट पहले वाला नंबर कितना है एक, तो हम यहाँ पर लिख देंगे एक और एंटर कर देंगे। एंटर करने के बाद में आपको यहाँ से यहाँ तक सारा सेलेक्ट कर लेना है और इसके बाद कंट्रोल के साथ डी प्रेस कर देना है। जैसे आप डी प्रेस करेंगे आप देख सकते हैं serial number पूरे फिल हो चुके हैं। अब एक बार चेक कर लेते हैं कि हमारा जो ऑटोमेटिक अपडेट है वो वर्क करता है या नहीं। तो यहाँ से मैं एक रो को सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से हम डिलीट को प्रेस कर देंगे। आप देख सकते हैं हमारे जो serial number है ऑटोमेटिक अपडेट हो चुके हैं। Thanks for watching.